नमस्कार, मैं भाग्यश्री डोंगे स्वागत करती हूँ आपका VKB news की दोपहर की खबरों में। आइए नजर डालते हैं हेडलाइंस पर।
सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद संजय राउत ने दी प्रतिक्रिया। कोर्ट के निर्णय के बाद कुर्सी पर रहना गलत होता, कल ईडी का सामना करने जा रहे हैं राउत। गोंदिया में बजरंग दल द्वारा कन्हैया लाल के हत्या के विरोध में प्रदर्शन, कार्यकर्ताओं ने की जोरदार नारेबाजी। और वर्धा में लंबे अंतराल के बाद भारी बारिश की वापसी, जोरदार बारिश से किसानों को राहत।
अब खबरें विस्तार से। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद कुर्सी पर टिके रहने का कोई मतलब नहीं है। कांग्रेस और एनसीपी ने उद्धव ठाकरे को मुख्यमंत्री बनने का आग्रह किया था, इसलिए उन्होंने ये पद स्वीकारा था। ऐसी प्रतिक्रिया संजय राउत ने दी है।
Maharashtra के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने इस्तीफा दिया। उन्होंने शांति से समझाया कि Maharashtra में क्या स्थिति थी तो वे मुख्यमंत्री बने। दीपक केसरकर एक दिन पहले मेरे साथ चाय पी रहे थे और मैंने शिवसेना के सपने को पूरा करने की कोशिश की और मैं जिम्मेदारी लेता हूं। आप किसे मुख्यमंत्री बनाने जा रहे हैं? आपका नेता कौन है? अब आपको बर्तन धोने हैं। आपका रास्ता अलग है, हमारा रास्ता अलग है। और आज जो लोग सीटी बजाकर शरद पवार या मुझ पर आरोप लगा रहे हैं और सरकार को उखाड़ फेंकने के लिए उन्होंने जो भी ठेका मिला है उन्हें उखाड़ फेंके। मैं हर सुबह जय Maharashtra करता हूँ, हमेशा पार्टी के साथ रहूँगा और मैं कल ईडी का सामना करने जा रहा हूँ। जो भी कार्रवाई की जाएगी उसका सामना करेंगे। मुझ पर पार्टी का काम न करने का दबाव बनाने की कोशिश की जा रही है। स्वाभाविक रूप से पवार और मुझे जिम्मेदार ठहराया जा रहा है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे उस समय नए थे, लेकिन उनके नेतृत्व के गुण क्या है यह देखने वाला पहला Maharashtra है। ऐसी प्रतिक्रिया संजय राउत ने दी है।
नक्कीच Maharashtra चे मुख्यमंत्री सन्माननीय उद्धव ठाकरे, शिवसेना पक्षप्रमुख, यांनी काल मुख्यमंत्री पदाचा राजीनामा दिला. स्वतः ते राज्यपालांकडे गेले. काल त्याच्या आधी त्यांनी Maharashtra तल्या नव्हे तर देशाच्या जनतेशी संवाद साधला आणि Maharashtra त कशा प्रकारची परिस्थिती निर्माण करण्यात आली आणि राजीनामा द्यावा लागला हे त्यांनी अत्यंत संयमी आणि सभ्य भाषेत सांगितलं. त्याआधी त्यांनी असंही सांगितलं की कशी त्या आपल्याच लोकांनी दगाबाजी केली, आपल्याच लोकांनी खंजीर खुपसले पाठी आणि अशा पद्धतीनं एक वातावरण निर्माण झाल्यावर सर्वोच्च न्यायालयाच्या निर्णयानंतर खुर्चीला चिटकून राहण्यात काय अर्थ नव्हता आणि नाही, कारण ठाकरे कधीही सत्तेचे लालसी किंवा लोभी नव्हते आणि नाही. एका विशिष्ट परिस्थितीत माननीय शरद पवार साहेब आणि काँग्रेस नेतृत्वानं उद्धव ठाकरेंना राज्याची धुरा सांभाळण्याची विनंती केली आणि म्हणून त्यांनी ती स्वीकारली.
हम आज अपनी पूरी ज़िंदगी खुद के कंफर्ट, खुद की खुशियों के लिए जीते, अपने परिवार के सुकून के लिए अपनी ज़िंदगी बिताते हैं। मगर कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो दूसरों को खुशियां देना भी अपना कर्तव्य मान के चलते हैं। ऐसे ही एक व्यक्ति है जिनका नाम है गणेश चाचेरकर। इस व्यक्ति की समाज सेवा की कहानियाँ गोरेवाड़ा और गिट्टी खदान परिसर के कुछ लोग की जुबान पर रहती है। आइए देखते हैं ये स्पेशल रिपोर्ट।
नागपुर के गोरेवाड़ा इलाके में गणेश चाचेरकर नाम के एक समाज सेवक रहते हैं, जो नागरिकों के लिए अनेक कार्य करते हैं। उन्होंने अपनी इस शुरुआत के बारे में बात करते हुए बताया कि वे बचपन में पारिवारिक समस्याओं की वजह से पढ़ नहीं पाए। एक दिन गणेश अपने मित्रों के साथ बैठे थे, तब उन्होंने बस्ती के कुछ बच्चों को घूमते देखा। उन्हें लगा कि इन बच्चों का भविष्य खराब हो सकता है, तो इनके लिए कुछ करना चाहिए। इसके बाद उन्होंने बच्चों के लिए ट्यूशन क्लास शुरू किए। उन्होंने कहा कि हम हमारा भविष्य नहीं बना पाए, पर इन बच्चों का बनाने के उपलक्ष्य से उन्होंने बच्चों को पढ़ाई के साथ ही डांस और एक्टिविटीज़ में भी सहभागी किया। इतना ही नहीं, उन्होंने युवाओं के लिए इस परिसर में जिम की भी व्यवस्था की है। उन्होंने कोरोना काल में भी गरीबों की मदद करते हुए ऑक्सीजन सिलेंडर और एम्बुलेंस की सेवा दी।
नमस्कार दोस्तों, पैसा ज़िंदगी में कितना ज़रूरी है, अगर ये सवाल किसी से पूछा जाए तो हर कोई कहेगा कि ना बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया, क्योंकि ये चीज़ ऐसी है जिसके बदौलत ही आज की दुनिया में सब कुछ हो सकता है।
अब ये चीज़ें आज मैं आपको क्यों बता रहा हूँ दोस्तों, आज अगर आप निकले और पैसों के बदौलत जेब में पैसे न होते हुए कोई चीज़ किसी से मांगे तो वो इंसान देगा नहीं। रीज़न सिर्फ एक, क्योंकि पैसा नहीं तो कुछ नहीं। मगर नागपुर में कुछ ऐसे लोग भी हैं जो अपनी कमाई में से कुछ हिस्सा निकाल कर दूसरों की और ज़रूरतमंदों की मदद कर सकते हैं और करते हैं। अब ये मदद किस तरह की होती है? जाहिर सी बात है युवाओं को उनका शरीर अच्छा बनाना है। जाहिर सी बात है घर में अगर कोई परेशानी हो तो थोड़ी सी आर्थिक मदद हो जाए। जाहिर सी बात है हमारे पास अगर घर में छोटे बच्चे हैं तो उन्हें थोड़ा सा एजुकेशन मिल जाए। गवर्नमेंट ने बहुत सारी स्कीमें बनाई है जिसके तहत बच्चे बाहर पढ़ भी रहे हैं, मगर हर बच्चे को आज ट्यूशन ज़रूरी है और गरीब लोग वो नहीं कर पाते। तो ये चीज़ें कौन करता है? तो ये चीज़ें नागपुर में गोरेवाड़ा परिसर में हो रही है और ये कर रहे हैं गणेश भाऊ चाचरकर। अब गणेश जी से हम जानेंगे कि ये पूरी कहानी कैसे शुरू हुई। मैं आज उनके घर आया हूँ और निश्चित तौर पर आपको भी उनसे मिलवाऊंगा और बताओ, उनसे पूछेंगे हम कि किस तरह से ये पूरी कहानी उन्होंने लिखी और किस तरह से वो कार्य कर रहे हैं। तो गणेश भाई, सबसे पहले तो आपका स्वागत है।
नमस्कार, जय भीम।
गणेश भाई, मुझे बताइए कि ये जो चीज़ें आप कर रहे हैं, जाहिर सी बात है आम लोगों की बात तो नहीं है।
नहीं,
social वर्क करना आज खुद की जेब को संभाल कर करना पड़ता है। आप ये कर रहे हैं, ये दिमाग में सबसे पहले आया कब?
मेरे कुछ मित्र लोग हैं, हम बैठ के कुछ बातें कर रहे थे। जैसे मैं बचपन में पढ़ा नहीं हूँ, कुछ फैमिली की वजह से पढ़ा नहीं, तो बस्ती में कुछ बच्चे ऐसे घूम रहे थे। अब हमने सब बच्चों ने सोच के, दोस्तों ने सोचे कि इन बच्चों का भविष्य आगे चल के ख़राब हो सकता है, तो इनके लिए कुछ ना कुछ करना चाहिए। तो सब दोस्तों ने ऐसी बैठ के मीटिंग ली और सोचे कि कुछ ट्यूशन क्लासेस चाहिए, स्कूल तो कर नहीं सकते अपन, करके ट्यूशन क्लासेस चालू कराए। अब ट्यूशन क्लासेस चालू कराए तो बस्ती में जो बच्चे हैं जो घूमते थे, इधर उधर जाते थे, कंचे खेलते थे, तो उनका ध्यान उसमें रहता था। और उनकी फैमिली बैकग्राउंड ऐसा होने से इन्हें ट्यूशन नहीं लगाना, स्कूल भेज नहीं सकना, उस वजह से उनकी मेंटेलिटी थी नहीं। तो जब से हमने ट्यूशन क्लास चालू की है तब से इन्हें बच्चों को लिखना, पढ़ना, बोलना, हम डांस का भी कराते हैं, डांस भी कराते हैं, बोलने की भी प्रैक्टिस कराते हैं। इन्हें हर महीने में एक आधा प्रोग्राम लेके उनको स्पीच देते हैं कुछ बोलने के लिए। बस वही देख के बच्चों को भविष्य, और आप खुद का भविष्य नहीं बना पाए तो किसी बच्चों का भविष्य बनाने की सोची हमने।
ये सोच आपकी बहुत बढ़िया है। मैंने आते हुए देखा, मैं जब यहाँ पर आ रहा था आपके घर की तरफ, तो यहाँ पर जो एरिया है वो पूरा स्लम एरिया है। तो इन लोगों की ज़रूरतें क्या होती थी, आपकी तरफ से इनको क्या क्या मदद मिलती है, उसके बारे में ज़रा विस्तारपूर्वक बताइए।
इनकी ज़रूरतें कुछ नहीं, इनकी छोटी छोटी ज़रूरतें हैं। गरीब लोग हैं, बंगलों पे काम करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा इनकी ज़रूरत क्या रहेंगी, 200 रुपये, 500 रुपये, कोई बच्चों को इसको चॉकलेट लेके दे दी उतनी। लेकिन इसके आगे ये सब चीज़ें ना करते हुए अगर इनको पढ़ाने का सोचे, या इनका भविष्य सुधारने का सोचे वो अच्छा है। कैसा 200 देने के बाद उनका भविष्य नहीं सुधरने वाला, लेकिन उस चीज़ से अपन ने कुछ थोड़ी मदद करके पढ़ाने का सोचे, जैसे एक्टिविटी कराने का सोचे, तो कोई तो बच्चे वहाँ से निकल, बस्ती से निकल के कहीं जाएंगे और उनका भविष्य सुखी होगा, उनके माँ बाप सुखी होंगे। यानी ये सब वो देख के सोचे अपन ने, वो सोच करे।
दूसरी चीज़ मैंने आपकी देखी कि आपने एक बहुत ही आला दर्जे का एक जिम ओपन किया हुआ है, एसी जिम है। स्लम एरिया में इतना बड़ा जिम, और वो भी बच्चों के लिए एक नाममात्र अमाउंट पे आप अवेलेबल करा दे रहे हो, उसकी कहानी कैसे शुरू हुई?
मुझे बच्चे ने जब यंग हुआ, मैं बड़ा हुआ, तो मुझे जिम मारने का शौक़ था। मैं यहाँ से कम से कम बर्डे लाउट आनंद नगर यहाँ से 4 किलोमीटर है, तो पैदल जाते थे हम लोग, तब साइकिल नहीं, गाड़ी नहीं, तो शौक़ तब से था जिम मारने का। फिर जब थोड़ा सक्षम हुआ, ऐसे लगा कि मैंने खुद के जिम बनाना चाहिए, तो मैंने खुद का जिम बना रहा था। तो जैसे हम हमेशा बैठ, यानी जो भी फैसला लेते हैं हम लोग 8-10 दोस्त हैं, मिल के बैठ के लेते हैं, कुछ भी करने का रहा तो बोले भाऊ, बोले तू अब बना रहा है जिम खुद के लिए, तो बोले ऐसी जिम बना, बोले जिससे दूसरों का भी भला हो। अब मैं छोटी बना रहा था एक रूम के अंदर खुद के लिए, तो कुछ ढूंढे हमने मशीनरी, दिल्ली गए, दिल्ली में बात की है, दिल्ली में मशीन महंगी हो रही थी। तो एक दोस्त था हमारा जो जिम चलाता था, उसकी जिम बंद हो चुकी थी, तो उसको फ़ोन किए, उसका फ़ोन आया हमको, बोले तू सामान ढूंढ रहा, बोले मला हाँ। तो बोले मेरे पास से सामान लेके जा, बोले पैसे आएंगे तब देना, नहीं तो मत देना करके। तो उनने सामान दिया, तब जाके ये सब कुछ हुआ।
बिल्कुल, यानी दोस्तों का साथ भी इसमें आपको पूरा मिला। सर, एक आपसे चीज़ जानने मेरे मन में भी क्यूरियोसिटी थी कि आपका एरिया है पड़ता है स्लम में, कोविड के जो 2 साल गुजरे और जब लॉकडाउन लगा तब स्थिति ऐसी थी कि अच्छे अच्छों की कमर टूट गई। तो ये तो स्लम था, तो यहाँ पर भी लोगों को परेशानी आई होगी, तो यहाँ पर भी क्या अलग अलग पार्टियों के किट्स, खाना, ऐसा कुछ आया था कि किस तरह से हुआ था?
ये सब कुछ चीज़ें हुई थी ना, लेकिन कैसा है हमारी बस्ती सब एक है, बस्ती में ज़्यादा परेशानी नहीं हुई थी, क्योंकि बाहर अब सबने काम धंधे पे आना सबको मना ही कर दिए थे, बंगले पे जाना मना, काम पे जाना मना, तो यहाँ के लोग बाहर जा ही नहीं पाए, तो उतना टेंशन नहीं हुआ। लेकिन जब सेकेंड वाला कोरोना आया, पहला कोरोना तो सबने ऐसी निकाल लिए जिसमें डेथ कम हुई, लेकिन सब जब सेकेंड वाला कोरोना आया तो सब तहस नहस हो गया था, पूरा बस्ती, पेशेंट आना, लेके जाना, ये करना वो करना, दवा खाना नहीं मिलना। एम्बुलेंस तो थी हमारे पास, ऑक्सीजन भी बांट रहे थे, लेकिन ऑक्सीजन की मात्रा कितनी रखना है गरीब लोगों को ये मालूम नहीं, नर्स अवेलेबल करा सकते नहीं, उस चक्कर में बहुत सारी डेटें हुई हमारे इधर। तो ज़्यादा सेकंड में तो किसी ने अनाज वनाज तो कुछ बांटे ही नहीं सेकंड में, लेकिन फर्स्ट में बांटे, सेकंड में तो किसी ने एक्टिविटी, क्योंकि कोरोना इतना बड़ा था कि किसी को समझ में नहीं आ रहा था क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। और पहले कोरोना में तो ठीक ठाक चला बोलना, उससे सबको टेंशन नहीं हुआ क्योंकि सब थे, मैच्योर्ड थे, लेकिन दूसरे कोरोना में तो सबकी हालत ख़राब हो गई थी।
और जाहिर सी बात है कि आप तक भी लोग हेल्प मांगने आते होंगे।
हाँ, आते थे ना, हेल्प मारने आते थे। अब हम लोग एम्बुलेंस और ऑक्सीजन सिलेंडर ये दोनों चीज़ें प्रोवाइड कर रहे थे यहाँ पे बहुत सारे लोगों को। अब कैसा है, भर्ती तो हो ही नहीं रहे थे, सब एम्बुलेंस घर आओ और ऑक्सीजन लेके घर में जाके लगा दो, बस उतना ही, बाकी कुछ तो कर ही नहीं पा रहे थे। बोला मदद तो बहुत सारे लोगों ने मांगी। अब सिचुएशन ऐसी थी कि जिनको मिली, जिनको मदद मिली उनको मिली, जिनको नहीं मिली उनको नहीं मिली।
निश्चित तौर पर एक चीज़ तो यहाँ पर देखने को इंसानियत क्या होती है ये भी उसी दौर में हमने सभी ने जाना, क्योंकि दोस्तों जाहिर सी बात है कि जब हम इन चीज़ों के बारे में बात करते हैं तो निश्चित तौर पर जब वो पूरा टाइमिंग याद आता है तो कहीं ना कहीं मन कचोट जाता है कि कोविड में ऐसा भी हो सकता था जो हमने सबने देखा। मुझे एक बात बताइए कि आपने यहाँ पर एक एम्बुलेंस भी खड़ी देखी हमने, जो कि और कई लोगों को पूछा भी कि उस एम्बुलेंस के बारे में, तो उसकी कहानी क्या है? एम्बुलेंस क्या अभी क्या क्या काम करती है, यानी लोगों के लिए, आपके एरिया के लोगों के लिए करती है, बाहर के लोगों के लिए करती है, उसका कैसा क्या है?
हम लोग जाते हैं हमेशा बाहर घूमने, जैसा कलमेश्वर में खेत है हमारा, तो वहाँ जाते जाते एक रास्ते में एक्सीडेंट हो गया था, तो हमने इस एम्बुलेंस को फ़ोन किए, कम से कम 2 घंटे लग गए एम्बुलेंस आने को। 2 घंटे में वो उस आदमी की डेथ हो गई थी। अगर सोचा जाए तो उस टाइम पे सरकारी हॉस्पिटल में एम्बुलेंस होना था या रोड पे कोई एम्बुलेंस नंबर होना था, कुछ भी नहीं। अब बोले तो कलमेश्वर से नागपुर बोले तो 10 किलोमीटर का सफ़र है और 10 किलोमीटर में पूरा जंगल पड़ता। अब किस कोई कैसा है एक्सीडेंट हुआ तो कोई अपनी गाड़ी में भी डाल के नहीं ले जाता। अब हमारे पास उस टाइम कार नहीं थी, हम बाइक से थे, अगर कार होती तो हम कार में ले जाते थे। तो इस चक्कर में फिर हमने जो सिचुएशन देखे, तो उस सिचुएशन में फिर हमने कलेक्शन किए, कुछ लोगों से चंदा लिए, तो वैसी एम्बुलेंस लिए, फिर वहाँ से चालू हुई एम्बुलेंस का काम हमारा।
निश्चित तौर पर दोस्तों, दिल में इच्छा हो और करने का कुछ जज्बा हो तो जेब हल्की हो या भारी हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता। इंसान के मन में वो ताकत होनी चाहिए, वो इच्छा होनी चाहिए कि हमें दूसरों की मदद करनी है, तो ये सारी चीज़ें अपने आप हो जाती है। एक जिम, ये यहाँ का एक सबसे बड़ा मैं कहूँगा माइलस्टोन है कि एक स्लम एरिया में एक वेल फर्निश्ड और ऐसी जिम जो आप करीबन अच्छे सोसाइटीज़ में जिसका मंथली खर्चा ही 4-4.5 हज़ार हो, ऐसी जिम यहाँ पर नाममात्र अमाउंट पे यहाँ के बच्चों के लिए अवेलेबल की जा सकती है। यानी जो बच्चे अब पांठेले पे दिखने के बजाय वो यहाँ पर जिम में अपना पसीना बहाते हैं और शरीर कमाते हैं। निश्चित तौर पर एक बहुत अच्छी बात है। गणेश भाऊ, आपने हमसे बात की, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत प्यारा काम आप कर रहे हैं, आप ये काम ऐसे ही जारी रखें, ऐसी हमारी इच्छा है।
वो तो सब ठीक है, लेकिन कैसा है, मेरी एक बात है, वो सबने ध्यान रखना चाहिए। मरने के बाद कंधा देने से अच्छा है जीते जी मदद का हाथ दो।
इंसानियत की सबसे बड़ी मिसाल यही रहेंगी। मरने के बाद तो सब बोलते हैं लोग वो अच्छा था, ये था, मैं ये कर सकता था, बोलना था, लेकिन मरने के बाद बोलने से अच्छा है जीते जी करो।
तो इस चीज़ से ज़िंदगी का एक और फ़लसफ़ा पता चलता है कि अगर जीना है तो करना है किसी के लिए तो जीते हुए कर लीजिए, मरने के बाद तो सभी करेंगे। निश्चित तौर पर दोस्तों सीख तो बहुत अच्छी मिली और काम भी बहुत अच्छा शुरू है, ऐसा ही काम आगे भी चलता रहे, यही हमारी अपेक्षा भी होगी। कैमरामैन रोशन के साथ नीलेश फरकाड़े, VKB news के लिए।
मरने के बाद कंधा देने से अच्छा है कि जीते जी मदद का हाथ दो। गणेश चाचेरकर ने गरीब लोगों की सेवा कर नागरिकों के लिए एक आदर्श खड़ा किया है। कार्य वो हो जो लोगों को सुकून दे, खुद के सुकून के लिए तो जमाना जीता है। VKB news के लिए नीलेश फरकाड़े की स्पेशल रिपोर्ट।
एसटी कर्मचारियों के विलीनीकरण की मांग पूरी न होने से कर्मचारी उद्धव ठाकरे से नाराज थे, इसलिए ठाकरे सरकार के सत्ता से हटने के बाद एसटी कर्मचारियों ने पटाखे फोड़कर जश्न मनाया।
बाबासाहेब आंबेडकरांचा, डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांचा, छत्रपती शिवाजी महाराजांचा, छत्रपती शिवाजी महाराजांचा, कामगार एकजुटीचा।
ठाकरे सरकार के सत्ता से हटने के बाद एसटी कार्यकर्ताओं ने जश्न मनाया। बीड़ में माजलगांव एसटी डेपो के कर्मचारियों ने एसटी डेपो में आतिशबाजी और पटाखों के साथ इस अवसर का जश्न मनाया। विलीनीकरण की मांग को लेकर 5 महीने से एसटी कार्यकर्ताओं का आंदोलन शुरू किया गया था। इस आंदोलन में एसटी कर्मचारियों का सरकार में विलीनीकरण नहीं किया गया, इसलिए एसटी कर्मचारियों की यह मांग आज भी है। ठाकरे सरकार के सत्ता से हटने के बाद एसटी कार्यकर्ताओं ने अपनी जीत का जश्न मनाया। इस बीच महापुरुषों के नाम पर घोषणाएं भी की गई।
आज खऱ्या अर्थानं आमच्या सर्व Maharashtra तील ST कामगारांचा विजय झाला असं म्हणायला हरकत नाही। आम्ही या आघाडी सरकारच्या काळामध्ये 5 महिने आंदोलन करून देखील जाणून बुजून आम्हा या कष्टकऱ्यांना त्यांनी या न्यायापासून वंचित ठेवलं, कुठल्याही प्रकारचा आम्हाला लाभ दिला नाही। आणि आमचे ॲडव्होकेट गुणरत्न सदावर्ते साहेब आणि डॉक्टर जयश्रीताई पाटील मॅडम यांनी 2 महिन्याच्या अगोदरच भाकीत केलं होतं की हे सरकार फार काळ टिकणार नाही आणि त्यांचं हे भाकीत खरोखरच सत्यात उतरलं आहे। आणि इथून पुढं आम्हा कामगारांना, ST कर्मचाऱ्यांना न्याय भेटेल एवढी आम्ही मनापासून अपेक्षा व्यक्त करण्यासाठी आणि हे आम्ही आनंदोत्सव साजरा करत आहोत।
गोंदिया जिला विश्व हिंदू परिषद बजरंग दल द्वारा आज गोंदिया में कन्हैया लाल के हत्या के विरोध में प्रदर्शन किया गया। इस वक्त बजरंग दल के कई कार्यकर्ता उपस्थित थे।
गोंदिया बजरंग दल द्वारा कन्हैया लाल के हत्या के विरोध में जोरदार नारेबाजी और प्रदर्शन किया गया। विदर्भ प्रांत सहसंयोजक देवेश मिश्रा, भीकम शर्मा, मनोज पारेख, मुक्तानंद ढोमने, अनिल हुडदानी, बाड़ा व्यास, नवीन जैन, अंकित कुलकर्णी, हरीश अग्रवाल, अमित झा, संजय दुबे, अतुल जायसवाल, महेंद्र देशमुख, सचिन चौरसिया, जय चौरसिया तथा मोक्षधाम सेवा समिति के प्रमुख सुनील तिवारी और गोंदिया नगर के अन्य गणमान्य नागरिक उपस्थित थे। इस वक्त बजरंग दल के कई कार्यकर्ताओं ने उपस्थित रहकर नारेबाजी की। VKB news के लिए गोंदिया से सतीश पारदी की रिपोर्ट।
खबरों के सिलसिले में वक्त हो चला है ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए,
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, 1 degree, 3 job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree or diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
Boss ने मीटिंग बुलाई।
क्या यार, आदमी की तकलीफ को तो समझो। बार बार उठो बैठो उठो बैठो।
जनाब, तकलीफ उठने बैठने की नहीं, तकलीफ बवासीर की है। बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आयुर्वेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार। Abhyuday piles laser hospital, Lohar Samaj Bhavan के पीछे, महापुष्प सोसाइटी, शताब्दी नगर चौक से मनीष नगर रोड, नागपुर। कॉल और विजिट करें www.pilesfistulacure.com।
Break के बाद आपका स्वागत। Maharashtra के राज्य की बिजली की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए ऊर्जा मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने एक बेहद अहम फैसला लिया है। अगले 5 सालों में राज्य में 11,000 मेगावाट बिजली की निर्मित की जाएगी और बिजली का उत्पादन अदानी इंडस्ट्रीज करेगी। ऐसी जानकारी ऊर्जा मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने दी है।
ऊर्जा मंत्री ने विश्व आर्थिक मंच से 50,000 करोड़ रुपए का निवेश निकाला। महज एक महीने में राउत फिर से 60,000 रुपए करोड़ का निवेश आकर्षित करने में सफल रहे। इसलिए राज्य के ऊर्जा क्षेत्र में 1 लाख करोड़ रुपए से अधिक निवेश की प्रक्रिया जल्द शुरू होगी। आज ऊर्जा मंत्री डॉक्टर राउत ने राज्य सरकार के ऊर्जा विभाग और अदानी ग्रीन एनर्जी ग्रुप के बीच नितिन राउत और प्रमुख सचिव ऊर्जा दिनेश वाघमारे की उपस्थिति में एक महत्वपूर्ण समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए। यह फैसला गैर पारंपरिक ऊर्जा और हरित ऊर्जा के क्षेत्र में नया है। राउत ने समझौते के बाद यह बात कही। हाल ही में ग्रीष्मकालीन बिजली और कोयले की कमी के कारण राज्य में लोड शेडिंग संकट का अनुभव किया, लेकिन प्रभावी प्रबंधन और योजना के माध्यम से राज्य सरकार राज्य में वजन नियमन से बचने में सफल रही। इसी पृष्ठभूमि में ऊर्जा मंत्री डॉक्टर राउत ने राज्य में अतिरिक्त बिजली उपलब्ध कराने के लिए डॉक्टर राउत के मार्गदर्शन में ऊर्जा विभाग प्रयास कर रहा है। समझौते के तहत अदानी ग्रीन एनर्जी राज्य में पंपेड स्टोरेज परियोजनाएं स्थापित करेगी। अगले 4 से 5 साल में अदानी समूह इन परियोजनाओं में करीब 60,000 करोड़ रुपए का निवेश करेगा। इससे 30,000 नौकरियां उपलब्ध होगी। साथ ही इन PSP से 11 मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जाएगा। इन परियोजनाओं से राज्य को कई लाभ प्राप्त होंगे जो गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोतों की मदद से बिजली का उत्पादन या भंडारण करते हैं। ये परियोजनाएं बिजली की कमी की स्थिति में तत्काल बिजली उत्पादन के लिए विशेष रूप से उपयोगी होगी। MOU पर Maharashtra सरकार ने ऊर्जा विभाग के उप सचिव नारायण कराड और अदानी इंडस्ट्रीज ग्रुप के वरिष्ठ उपाध्यक्ष अजित बरोदिया ने हस्ताक्षर किए। राज्य के ऊर्जा मंत्री डॉक्टर नितिन राउत और प्रमुख सचिव ऊर्जा दिनेश वाघमारे की उपस्थिति में ये समझौता हुआ। ऊर्जा उप सचिव नारायण कराड, अवर सचिव नानासाहेब धने, अजित बरोदिया, वरिष्ठ उपाध्यक्ष अदानी ग्रीन एनर्जी कंपनी और अक्षय माथुर एसोसिएट उपाध्यक्ष इस अवसर पर उपस्थित थे।
Maharashtra च्या भविष्यातील विजेची गरज लक्षात घेता राज्यात अतिरिक्त वीज निर्मितीची गरज आहे. या पार्श्वभूमीवर आम्ही आज अदानी उद्योग समूहासोबत एक महत्त्वाचा सामंजस्य करार केलेला आहे. राज्याचा ऊर्जा विभाग आणि अदानी ग्रीन एनर्जी समूह यांच्यात आज माझ्या उपस्थितीत हा सामंजस्य करार करण्यात आला. या करारानुसार अदानी ग्रीन एनर्जी कंपनीतर्फे राज्यात पंप स्टोरेज प्रोजेक्ट्स उभारले जाणार आहेत. आगामी 4 ते 5 वर्षात अदानी समूह सुमारे 60,000 कोटीची गुंतवणूक यात करणार आहे. यामुळे 30,000 रोजगार निर्मिती अपेक्षित आहे. तसेच PSPच्या माध्यमातून 11,000 मेगावॅट अतिरिक्त वीज निर्मिती केली जाणार आहे.
अपारंपरिक ऊर्जा स्रोताच्या मदतीनं वीज निर्मितीचा वा वीज संचय करणाऱ्या या प्रकल्पांचे अनेक लाभ आहेत. यामुळं निश्चितच Maharashtra ग्रीन व क्लीन एनर्जी क्षेत्रात उंच भरारी घेण्यास यशस्वी ठरणार आहे.
नागपुर में 29 जून को राज्य के ऊर्जा मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने आज उत्तरी नागपुर में 19.5 करोड़ रुपए के 7 विकास कार्यों का उद्घाटन किया। ये विकास कार्य उत्तरी नागपुर की सूरत बदलने की चर्चा हो रही है।
विधायक निधि 15.79 लाख, उत्तर दलित विकास निधि 60.76 लाख, दलित वस्ती विकास योजना 101.38 लाख, नागपुर सुधार प्रन्यास निधि 1727.48 लाख रुपए का मुख्य रूप से समावेश है। इसमें उत्तरी नागपुर के ब्लॉक 13, 14 और 15 में विकास कार्य शामिल है। विकास कार्यों में सीमेंट सड़कों, शौचालय ब्लॉकों के साथ साथ जिम भवन का निर्माण शामिल है। इस योजना में मार्टिन नगर, मौजा नारा, कस्तूरबा नगर, जरीपटका, कल्पना नगर, कलमना, शिवाजी चौक, वनदेवी नगर, यशोधरा नगर, महेंद्र नगर, इन सभी इलाकों में विकास कार्य कराए जाएंगे। इस अवसर पर रत्नाकर जयपुरकर, बंडोपंत टेंभुर्णे, ब्लॉक 13 के अध्यक्ष सुरेश पाटिल, ब्लॉक 14 के अध्यक्ष दीपक खोबरागड़े, ब्लॉक 15 के अध्यक्ष मूलचंद मेहर उपस्थित थे। इस समय भूमि पूजन स्थल पर बड़ी संख्या में विभिन्न कार्यकर्ता मौजूद थे। विजया हजारे, ममता सयाम, महेंद्र बोरकर, नेहा निकोसे, दिनेश यादव, सतीश पाली, राकेश निकोसे, जॉन जोसेफ, मंसूर खान, सदाबुद्दीन शेख, मृणाल वाडीचार, नीलेश खोबरागड़े, जितेंद्र गडेकर, मुन्ना पटेल, रोहित इल्पाची, जितेंद्र चौहान, रविंद्र सिंह राणा, सुगतप्रिय मुन, सचिन डोहाणे, सचिन वासनिक, विलियम साखरे, मोहनीस खान, राजेश दीक्षित, दाऊद भाई, माला दीक्षित, अजीज खान, नईम खान, राजेश कोहाड़, दशरथ मालवी, विलेश हुमने, सोहित यादव, उमेश डावखरे, शालिनी धोटे, सोनू खोबरागड़े, जॉन बेग आदि लोग उपस्थित थे।
वर्धा जिले में काफ़ी दिनों बाद बारिश की वापसी हुई है। सुबह से हो रही जोरदार बारिश से कई जगहों पर जल जमाव हो गया है। पिछले 8 दिनों से बारिश नहीं हो रही थी। बारिश न होने से फसलें जलने की कगार पर थी। बारिश के अभाव में फसल की वृद्धि भी रुक गई थी। जिले में आज बारिश की वापसी से किसानों को राहत मिली है और सूखे से नागरिकों को भी कुछ राहत मिली है। मंडीकोटा बस स्टैंड के पास एक अज्ञात टिप्पर ने एक मोटरसाइकिल को टक्कर मार दी। इस हादसे में एक बच्चे की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि पिता सुरेश कामली का भंडारा अस्पताल में इलाज चल रहा है। आज अज्ञात टिप्पर चालक की चपेट में आने से बच्चे की मौत हो गई है। क्षेत्र में अवैध टिप्पर का बोलबाला है और टिप्पर चालक रात के अंधेरे का फायदा उठाकर सड़क पर तेजी से वाहन चला रहे हैं। ऐसे में दुर्घटना की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। तो VKB news की दोपहर की खबरों में अब बस इतना ही। फिर मिलेंगे कुछ नई खबरों के साथ, तब तक देखते रहिए VKB news. नमस्कार।